एलो फ्रेंट तो आज हम बोलजानो वेटराज ठीर हम और सिक्वोंस के बारे में जानेंगे उसका बोलजानो वेटराज ठीर क्या कहता है उसका सट्वेंट है कि ivery bounded sequence मतलब क्या कोई भी bounded sequence है उसका कोई ना कोई तो limit point हो गए उसका limit प्रूब करते है कि let sequence be bounded sequence क्योंकि statement में एक आ है कि every bounded sequence is a limit one मतलब कि हम bounded sequence लेंगे और रम बताएं कि उसका एक limit point है तो उस let sequence be a bounded sequence therefore the range s is also bounded, उसकी range होगी, वो bounded होगी, क्योंकि sequence s is bounded sequence है, तो उसकी range होगी, वो range होगी, वो bounded होगी, अब हमका पता है, कि s is a non empty, in case, अब हम लेंगे finite वाला, in case the range, s is finite, therefore क्या होगा, कि उसका कोई भी at least member, जाए, जाए होगा, कि वो s में है, अब हम उसको लिखते है, कि therefore, there is at least, one member, xi of s, xi है, वो s में होगा, that is assumed by infinitely many terms of sequence s है, मतलब क्या होगा, कि xi, उस s में है, तो xi की, xi है, उसके आज़ पास infinitely many terms होगे, sequence sn में, ठीक है, every neighborhood of xi contains infinitely many terms of sequence sn, मतलब क्या होगा, कि sn is equal to xi, हम उसको लिखते है, कि every neighborhood of xi contains infinitely many terms of sequence sn, as sn is equal to xi, for infinite values of n, कि infinitely value मिलेगी हमको, sequence sn में, xi कोई भी एक है, तो मतलब क्या होगा, कि उसका sequence sn में कोई जाए है, उसके आज़ पास never rule में infinitely many terms है, तो उसका मतलब क्या हुआ, कि xi is a limit point of sequence sn, होगा, तो हमको finite के लिए क्या हो गया, कि limit point मिल गया, sequence sn के लिए, है, अब sn मतलब क्या, now if s is infinite the begin bounded also, क्योंकि statement में हमने वोला है कि bounded है, तो उसका लिमित मिल्स के, s is infinite, infinite the begin bounded also, थियर How m 4 vibes, आपको पता है, उसके बारे में, इस एट है, हमने बोल जादव, वे त थियर में, कि मैंने वह भी video नहीं बनाया है, लेंकिन सैट के लिए है तो उसमें क्या है, कि और जादव, थियरॉरों फोर, पॉर्सेट उसका मतलग क्या होता मैं आपको बता देता हूँ कि वो एस इस इंफाइनाइट अन बाउंडेड है तो उसका मैं बोल जानों वेटर सेरम पॉर्सेट में क्या कहता है कि एस है लिमिट पॉइंट से लिमिट पॉइंट क्योंकि एस है उसमें इन्फानेटल लिमेरी टर्म्स है और बाउंडेड है तो क्या होगा क्यों कोई भी नेज़रा दॉद और नब क्या मिल जाएगा कि वहां पर इन्फानेटल लिमिट पॉइंट पॉइंट limit point तो s has a limit point which which is also a limit point which is also a limit point of sequence s n होगा कोई भी s set है कोई भी sequence के अंदर s है set उसका limit point कोई मिलेगा हमको तो उसकी sequence का तो हो limit point हो गाई तो which is also a limit point of sequence s n as a member of s r assume by terms of sequence s n अब हमको पता है फ्रेंड कि every boundary sequence है उसका limit point होगा है तो क्या होगा है वे दोर s is finite or infinite finite or infinite sequence s n as a limit point of it is bounded ये तो प्रूब होग गया कि sequence है हो finite है sequence है और finite है फिर भी उसमें कोई जाए ऐसा हमको मिलेगा कि वह infinitely many terms of sequence s n तो उसके क्या हो जाएगा जाए is a limit point of sequence s n खुद उसका हो जाएगा limit point हो और वैसे ही हमने एस इस क्या लिया infinite तब क्या हुआ कि वह बाउंडेट है statement के आधार से तो क्या होगा बोल जानों वेटा स्थिर्म offset के बारे में से हमने पता है कि s is a limit point तो s limit point है तो sequence s n में कोई s का limit point है तो sequence s n का भी limit हो गया limit point हो ही हुआ तो वैसे हमने बता दिया कि उसका भी limit point है अतलब क्या हुआ हुआ कि sequence s n वह infinite हो या finite हो कि दोनों के लिए वह bounded है तो उसका limit point हो गया वह बोल जानों वेटरास theorem of sequence कहती है thank you friends अगर आपको कुछ भी doubt है इस वीडियो में तो आप comment कर सकते हो और friends अच्छा लगे तो like करो subscribe करो और share करो